Hello everyone, welcome to ATP Star, the super learning platform. I am Suryabhan Singh Rajput और आज प्यारे बच्चों छोटे सेशन में अपन डिस्कशन करने वाले हैं easy kill topics in your upcoming examination, physics की स्पेशली, क्योंकि एग्जाम बहुत करीब आ चुका है, दिलों की धड़कनें थोड़ी सी तेज हो चुकी हैं, पर घबराने की जरूरत है नहीं। हम ATP star की टीम की तरफ से आपको वो टॉपिक बताने आए हैं जो आपको मस्ट do it है और आराम से आप कर सकते हो। तो रिवीजन जब आप कर रहे हो या चीज़ों को अगर आप गो थ्रू हो रहे हो तो इन टॉपिक से आप ज़रूर गो थ्रू होना, ये एग्जाम में बहुत फ़ायदा करेंगे। जैसा कि आपने अभी जो लास्ट अटेम्प्ट हुआ था उसके एग्जाम को हमने देखा तो उसमें अपने को बेसिकली पता चला यार कि छोड़ तो कुछ नहीं सकते यार भाई, छोड़ कुछ नहीं सकते, पूछेगा किसी भी कोने से आपसे पूछ सकता है, आपको सरफेस की नॉलेज बिल्कुल होनी चाहिए। You should know each and everything. मतलब एग्जाम हॉल में बैठ के अपने को ये फील ना हो यार कि यही क्यों छोड़ा, काश ये कर लेते। Okay, so I will make sure कि if you go through these topics in your revision there will absolutely be no problem examination hall. चल चीते चालू करते हैं छोटे इसी के साथ। सबसे पहला चैप्टर आता है बच्चे, क्या आता है? काइनामेटिक्स। ठीक है, तो ट्रेंडिंग तो यही है कि ग्राफ और फंक्शन दबा के पूछते, एकदम बहुत सारा पूछते हैं ग्राफ और फंक्शंस के प्रॉब्लम। मेक श्योर आप इनको बहुत अच्छे से करें। All right everyone, all right he right sir. Next topic क्या पूछता है भाई? नेक्स्ट चीज अपने से पूछता है प्रोजेक्टाइल मोशन, खासकर खासकर प्लेन प्रोजेक्टाइल मोशन के बारे में आप जरूर पढ़ें और मोशन अंडर ग्रेविटी को इग्नोर ना करें। ग्रेविटी के अंदर के प्रॉब्लम, सिंपल ग्रेविटी वाले भी एक हाइट से भी फेंका उसके भी प्रॉब्लम आप देख लो, या फिर सिंपल बॉल को ऊपर उछाला उसके भी आप प्रॉब्लम देख लो। All right everyone, all right sir. इसी से जो रिलेटेड है बेटा, कई कई बार बॉल टिप्पा खाती है, इलास्टिक कोलिजन का कोफिशिएंट ऑफ दे देता है, मतलब पार्शियल इलास्टिक कोलिजन का कोफिशिएंट ऑफ रेस्टिट्यूशन दे देता है। तो you make sure these four topic should be exceptionally well. All right everyone, now moving on to Newton's laws of motion. ठीक है, तो अभी ट्रेंडिंग क्या है भैया? लिफ्ट प्रॉब्लम्स बहुत पूछता है भैया। लिफ्ट में आदमी को खड़ा कर दिया, लिफ्ट ऊपर जा रही, दाएं जा रही, बाएं जा रही, नीचे वेइंग मशीन है, तो भाई क्या होगा? थियोरेटिकल प्रॉब्लम भी पूछ सकता है। और गाड़ी को आगे मूव कर दिया, एक्सेलरेट कर दिया, मतलब एक प्रकार से लिफ्ट प्रॉब्लम की मैं बात कर रहा हूं। तो उस केस में रोप के अंदर टेंशन क्या होगी, मतलब वगैरह वगैरह। ठीक है, सो don't worry, तो you just make sure that you go through lift problems. ठीक है, मोशन ऑफ कनेक्टेड बॉडीज, ठीक है, ये चीज बहुत पहले ही पढ़ लेते हैं आप लोग, जब एफबीडी पढ़ाई जाती है उसके बाद आपको बता दिया जाता है कि भाई एक रोप है जिसका खुद का भी मास है और क्या कर रखे हैं, खूब सारे ब्लॉक्स को अटैच कर रखे हैं, तो दो ब्लॉक के बीच में टेंशन क्या होगी, फलाना ढमकाना। Make sure you go through it. इसके साथ साथ आप अगर इक्विलिब्रियम की मैं बात करूं, ठीक है, तो फोर्सेस अंडर इक्विलिब्रियम की मैं बात करूं तो उस चीज को भी आप एक बार जरूर देख लीजिएगा। All right everyone, all right right sir. Friction in incline plane, अच्छा ये दो चीज लिखी है मैंने, फ्रिक्शन इन इंक्लाइन प्लेन और टू ब्लॉक प्रॉब्लम। इसमें मैं आपको स्पेसिफाई कर दूं, जब मैक्सिमम फोर्स और मिनिमम फोर्स की बात करता है वो वाला प्रॉब्लम भी आपको देखना है। इंक्लाइन पे ही पुश कर रखा है अपन ने तो मिनिमम फोर्स बताओ कि नहीं गिरेगा और मैक्सिमम कितना पुल लगा सकते हैं, तो मतलब ये वाला प्रॉब्लम आप जरूर देख लेना ताकि आपको दिमाग में अनुमान हो जाए कि फ्रिक्शन कब कैसे डायरेक्शन को बदलती है। This is the most important case in friction. ठीक है छोटे, हाँ ठीक है, चलते हैं आगे। टू ब्लॉक प्रॉब्लम, ठीक है भाई, स्वाभाविक है, आपको ये बात पता होनी चाहिए, ठीक है, निकालते आना चाहिए कि कब कॉमन एक्सेलरेशन में होगा, कब डिफरेंट एक्सेलरेशन में होगा। क्लियर हो गया क्या? तो बेसिकली इन दो चैप्टरों से, खासकर काइनेमेटिक्स से और फ्रिक्शन वाले पार्ट से, एक्सपेक्टेड है कि आपसे प्रॉब्लम ही पूछेगा। थियोरेटिकल प्रॉब्लम अगर उसको पूछना होगा तो इनर्शियल और नॉन इनर्शियल फ्रेम पे पूछेगा। That comes under the category of Newton's laws of motion. Alright everyone, all right right sir. आप बात करते हैं बेटा वर्क पावर एनर्जी की। तो एज सच अगर इस टॉपिक में बात करूं छोटे, तो इस टॉपिक से इंस्पायर्ड प्रॉब्लम आते हैं ना, तो ये टॉपिक आपको बहुत अच्छे से आना चाहिए ना। इसके अंदर कोई मतलब सुनो ना, मतलब कोई नाटक नहीं चाहिए, एकदम स्पेसिफिक्स बहुत अच्छे से आने चाहिए। मोस्ट ओवर, मोस्ट ओवर अगर मैं बात करूं बेटा, तो आपको ना ये सेकंड जो पार्ट है ना, that is revision of MEC and work energy theorem, ये आपको पता होना चाहिए कि कौन कौन से सिनेरियो में कब कब अपन लगाते हैं, work done by pseudo force क्या होता है, है ना, और जब सूडो फोर्स लग रहा है तो जो चेंज इन काइनेटिक एनर्जी होती है वो उसी फ्रेम से ली जाती है, that you all should know. ठीक है, तो भैया इसके अंदर आपको कोई भी गलती करने की गुंजाइश नहीं होनी चाहिए, आपको बहुत अच्छे से आना चाहिए। ऑलराइट, अच्छा इसी से, आ, इसी के अंदर जो टॉपिक आता है that is vertical circular motion. Again it is a very important topic. Direct question पूछते हैं भाई, इसकी एक केस स्टडी होती है, सब पढ़ते हैं, हर जगह पढ़ाया जाता है, तो आप उस केस स्टडी को जरूर से देखिएगा। Root five G L, root three G L, root two G L कब कहाँ कैसे होगा ये पता आपको होना चाहिए। So this is very important. Alright everyone, the first more important thing is the second uh, row in this one, that is reason of uh, revision of MEC and work energy theorem. Moving on, we have circular motion. Again, it's uh, not that big topic, but still we have problems on angular variable, right? Make sure you do this. ठीक है, ज्यादा तमाशा नहीं है इसके अंदर भी, सीन बस इतना सा है, जैसा आप काइनेमेटिक्स में फॉर्मूला लगाते थे छोटे, वैसे अब तो यहां लगाने वाला है, बस तेरे वेरिएबल्स बदल चुके हैं, but you must know the things. Alright everyone, you have to be the Jon Snow, you know nothing Jon Snow. आगे चलते हैं। Now the, uh, the second part for this uh, uh, circular motion, that is banking of roads. ठीक है ना छोटे, बैंकिंग ऑफ रोड्स और टर्निंग दोनों चीज आपको पता होनी चाहिए। ये फ्रिक्शन से इंस्पायर्ड है, तो ये banking of road, vertical circular motion और भैया revision of MEC and work energy theorem, that must be crystal clear in your mind while going before examination. Alright everyone, right sir. Next topic की बात करें तो सेंटर ऑफ मास और कोलिजन की बात करता हूं। तो सेंटर ऑफ मास देखो, ग्रेविटी वाला पोर्शन हो गया, सेंटर ऑफ मास वाला पोर्शन हो गया, मोमेंट ऑफ इनर्शिया वाला पोर्शन हो गया, ये जहां जहां आपको ये वैल्यूज निकालने वाली चीज होती है ना, उसके अंदर एक बहुत कॉमन सेगमेंट होता है, that is called cavity problem. Cavity नहीं मतलब मास रिमूवल प्रॉब्लम या कैविटी प्रॉब्लम ऐसा बोल सकते हो आप, ठीक है, कि भैया कुछ सेगमेंट निकाल दिया, अब बताओ नया सेंटर ऑफ मास क्या होगा, कुछ सेगमेंट निकाल दिया, अब बताओ भैया नया मोमेंट ऑफ इनर्शिया क्या होगा, फलाना ढिमकाना एक्स वाई जेड, ठीक है। सेम ग्रेविटेशन में भी आ जाता है वही का वही चीज। क्लियर हो गया क्या? क्लियर हो गया सर। तो मेक श्योर आप सेंटर ऑफ मास के अंदर ये कैविटी प्रॉब्लम्स पर जरूर ध्यान दें, कैलकुलेशन ऑफ सेंटर मास, ठीक है। तो जिन बच्चों को मैकेनिक्स इसके बाद से थोड़ा ऊटपटांग लगता है बेटा, वो ये चैप्टर ना छोड़ें, इस चैप्टर में आप ये चीज जरूर देख के जाएं, that is calculation of centre of mass, it is a very important thing. और कोलिजन के टाइप्स, ठीक है, खासकर आप ऑब्लिक कोलिजन को अवॉइड कर सकते हो, लेकिन उससे पहले कि आपको जितने भी हेड ऑन कोलिजन के जितने केसेस बनते हैं वो सब आपको पता होना चाहिए कि भैया बहुत भारी मास से टकराएगा तो ये क्या होगा, ठीक है, परफेक्टली इनइलास्टिक होता है तो क्या होता है, और उन केसेस में मोमेंटम कंजर्वेशन लगाता आना चाहिए और एनर्जी कंजर्वेशन दोनों आपको एकदम बूम बूम रूप से आना चाहिए। ऑल राइट छोटे, ऑल राइट। तो इसलिए मैंने यहाँ पे सिर्फ दो ही पार्ट में इसको कैटेगराइज किया ही है। अच्छा, इसके अंदर एक और कंसेप्ट आता है, that is linear momentum conservation, ठीक है। क्या आता है बेटा? Linear momentum conservation. भैया बोट है, बोट से इधर उधर चला गया, डिस्प्लेसमेंट कितना होगा, और बात मान के चलो बाद में अगर और चलते हैं, बुलेट से अपन ने गन फायर करी तो भैया रिकॉइल स्पीड कितनी होगी, अगर एक्सटर्नल फोर्स जीरो है तो आप मोमेंटम कंजर्वेशन लगा के वो सब चीजें निकालते हो। उनसे आप एक बार गो थ्रू हो जाना, क्योंकि अगर आप कोलिजन पे जाओगे है ना, तो आपको बस मोमेंटम कंजर्वेशन लगाते आना चाहिए, that you can do, I know. All right everyone, all right. चलिए, तो रिवीजन ऑफ मोमेंटम कंजर्वेशन मैंने इसलिए लिखा है, जैसे यहां पे आप टॉपिक का रिवीजन कर रहे हो, मेक श्योर आप इन टॉपिक का रिवीजन करें। जब मैंने कैलकुलेशन या प्रॉब्लम की बात करूंगा तो मेक श्योर आप इन पे प्रीवियस ईयर लगाओ, क्योंकि पीवाईक्यूज से ना अच्छा कुछ हो ही नहीं सकता है। अगर आपने पीवाईक्यूज बहुत अच्छे से लगा रखे हैं तो आपको एक अनुमान लग जाता है बच्चे कि अपने को आगे क्या करना है। चलिए, now moving on to the rotational motion, ठीक है। तो जहां जहां कैलकुलेशन लिख रहा हूं छोटे, वहां पी वाई क्यू करना है तेरे को। चलो आगे चले। रोटेशनल मोशन की अगर मैं बात करूं बच्चों, तो क्या होता है बेटा, calculation of moment of inertia. Again वापस से यही वाला, भैया एक मास को हटा दिया, मोमेंट ऑफ इनर्शिया कहां शिफ्ट होगा, पैरेलल परपेंडिकुलर जितनी भी एक्सिस थ्योरम होती है दोनों आपको पता होनी चाहिए। क्लियर हो गया क्या? राइट सर। चलिए moving on, rolling problems and angular momentum conservation, ठीक है। अब यहां पे कई लोग को बहुत ही टेंशन हो जाती है, sir rolling problem angular momentum conservation थोड़ा सा उटपटांग लगता है। मैं समझ रहा हूं, मैं समझ रहा हूं, लेकिन इनके अंदर ना आप थियोरेटिकल प्रॉब्लम जरूर देख लें एचसीवी के, ठीक है। या फिर आप अगर लगा पा रहे हैं तो एचसीवी के जो आखिरी के आई थिंक 77, 78 प्रॉब्लम या 80 प्रॉब्लम्स है, आखिरी वाला जो पेज है लेफ्ट साइड में पेज होगा, उसको भाई आप अच्छे से लगा लो, ठीक है। 20 से 25 प्रॉब्लम आपको कोई भी दिक्कत नहीं आएगी मेंस पॉइंट ऑफ व्यू से in case of rolling problem, और मोमेंट ऑफ इनर्शिया तो आप अच्छे से कर ही सकते हो। ऑलराइट, Moving on to the next chapter छोटे, that is called fluids and elasticity. तो इसके अंदर अभी इलास्टिसिटी की बात करूं तो जो पिछले पैटर्न थे उसके अंदर डायरेक्ट फार्मूला बेस्ड प्रॉब्लम आते हैं, तो एज सच कोई समस्या नहीं है, पर स्टिल आप फिर भी आ, दो अगर रिजिड रॉड अटैच हैं तो कितना डिस्प्लेसमेंट होगा नीचे वाले ब्लॉक का, इन सब के प्रॉब्लम्स का आप जरूर देख लें। गोल घुमा रहे हैं अपन तो क्या हो रहा है कि कितना इंक्रीमेंट हो रहा है लेंथ के अंदर, उसको भी आप देख लें, ठीक है। तो problems on strain and stress जरूर देख लें आप, कोई दिक्कत की बात नहीं है। और उसके बाद अगर मैं फ्लूइड्स की बात करूं, किसकी बात करूं, फ्लूइड की बात करूं, तो सरफेस टेंशन, खास करके कैपिलरी एक्शन को आप जरूर देखें, जरूर पढ़ के जाएं। और Bernoulli theorem and accelerated fluids, ठीक है। बर्नौली थ्योरम में भी वो कौन सा समझिए ना, वो छेद कर दिया अपन ने, कितना मैक्सिमम रेंज आएगा, है ना, मतलब किस वेलोसिटी, वो सब वो सब चीजें आप देख लेना, किस वेलोसिटी से निकल रहा होगा under root two G H, और एक्सेलरेटेड फ्लूइड में angle theta tan inverse A by C, ठीक है। तो एज सच इतना बड़ा इंपॉर्टेंस नहीं है। अगर मैं यहां बात करूं रोटेशन में ही मोमेंट ऑफ इनर्शिया कैलकुलेशन, ठीक है, अगर मैं यहां बात करूं तो अब अगला इंपॉर्टेंट सेगमेंट आता है बेटा। यहां से जितने चैप्टर आएंगे it will contain a very high weightage, I am literally telling you and mark my words बच्चों, ये जो चैप्टर्स हैं इसके बाद से आने वाले हैं, ये एक बहुत बड़ा और अच्छा खासा चंक नंबर्स कंटेन करते हैं, ठीक है। So don't take it light, तो बहुत अच्छे से इसको करिएगा, ठीक है। और मतलब इनके अंदर जो टॉपिक्स लिखे जा रहे हैं आपको साथ साथ में ये इजी भी हैं एक बार पढ़ने के लिए, और साथ में आप इनको रिवाइज भी कर सकते हैं, तो मेक श्योर आप ये चीज़ जरूर करें। चलिए, तो S H M and waves की मैं अगर मैं बात करता हूं तो सबसे पहले स्प्रिंग ब्लॉक प्रॉब्लम बहुत easy, simple pendulum two pi under root L by G, अलग अलग डिफरेंट डिफरेंट कंडीशंस में जी इफेक्टिव कैसे निकालते हैं ये आपको पता होना चाहिए। और मोशन इन एस एच एम के बारे में कि भाई किस टाइम पे पार्टिकल कहाँ पे होगा, x equal to A sine omega t plus phi को डिफ्रेंशिएट करके जैसे वी और ए निकालते हैं वैसे सारी चीजें आपको पता होनी चाहिए। Alright, moving on to the wave equation problem, ठीक है, sonometer, standing waves, fixed and free end, fixed and free end, ठीक है बच्चों, हाँ sir, organ pipe and Doppler effect, यही है पूरे वेव्स और एसएचएम का क्रक्स जिनको आपको बहुत अच्छे से करना है। सारे टॉपिक्स आप एक बार जरूर उनका स्क्रीनशॉट ले लें, अपने पास रखें भाई ये टॉपिक्स हमसे मिस नहीं होने चाहिए प्रिपरेशन के दौरान। Alright everyone, alright, बात करते हैं एचएनटी की, तो स्पेसिफिक्स है इसके अंदर भी, ध्यान से देखिएगा। Conduction process, Stefan Boltzmann law and thermal expansion if I talk about heat transfer. All right everyone, all right sir. And moving on to the graphs problem and Carnot's engine, work done calculations जो आती हैं पीवी ग्राफ को लेके, या फिर आपको पी का ग्राफ दे रखा हो, वी का दे रखा हो, या फिर आपसे पीवी दे रखा हो, वीटी पूछा हो, ये वाले प्रॉब्लम्स आप एक बार जरूर देख लें। Alright everyone, alright right sir. Moving on to electrostatics, what I am talking about here is force and field calculation, this is the first thing. Gauss law and conductors, तीन टॉपिक आप इसमें इत्मीनान से पढ़ें और इनको अपनी नजरों के सामने से जाने ना दें, because they contain the maximum problems of electrostatics which you can easily solve. आगे चलते हैं, Again the most important chapter that is current and electricity plus capacitors, combination of resistors plus capacitors, सबसे पहली चीज, ठीक है। इनका कॉम्बिनेशन आपको आना चाहिए, कैसा भी दे दें आपको, ठीक है भैया। आपको एक्सिस ऑफ सिमेट्री ढूंढते आना चाहिए, रास्ते में आने वाले नोड को हटाने का, रेजिस्टेंस को उठाने का, तो ये सब चीजें आपको पता होनी चाहिए कैसे कॉम्बिनेशन ऑफ रेजिस्टेंस होते हैं, ठीक है। तो ये चीज आपको बहुत अच्छे से आनी चाहिए। कैपेसिटर और रेजिस्टेंस दोनों के लिए ही उतना इंपॉर्टेंट है, क्लियर है, बराबर वेटेज है। Again resistor, revision of KVL and KCL, एक बार आप उसको जरूर गो थ्रू हो जाएं कि भैया क्या साइन कन्वेंशन क्या फॉलो होता है। ऐसा ना हो कि एग्जाम में सवाल आए सिंपल करंट निकालने को पूछे अपन साइन कन्वेंशन, अरे यार ये प्लस था माइनस था, चल जो भी था अपन लगाते हैं जय माता दी, वो वाला सीन नहीं होना चाहिए छोटे, ठीक है। Make sure you revise it. And galvanometer plus potentiometer, galvanometer ammeter में क्यों कैसे बदलते हैं, वोल्ट मीटर में कैसे बदलते हैं, क्या क्या वेरिएबल्स होते हैं, and again with potentiometer. Alright everyone, RC circuits में डायरेक्टली आपको फॉर्मूला पता होना चाहिए, ठीक है। स्टेडी स्टेट एनालिसिस में कैपेसिटर कैसा बिहेव करता है, इंडक्टर कैसा बिहेव करता है, जो कि ईएमआई में देंगे इंडक्टर वाला पार्ट तो, लेकिन दोनों एनालिसिस ट्रांजिएंट के लिए आप डायरेक्ट फॉर्मूला रट सकते हैं, डायरेक्ट फॉर्मूला, डायरेक्ट फॉर्मूला हो जाएगा आपसे सवाल कन्वर्ट हो जाएगा। Moving on to magnetic effect of current plus earth as a magnetism, इसके अंदर स्पेसिफिकली बोल रहा हूं बेटा, सिर्फ ये चीज करना है आपको, स्ट्रेट वायर और आर्क की वजह से मैग्नेटिक फील्ड कैलकुलेशन आपके जबान पे होना चाहिए, फॉर्मूला लगाते बनना चाहिए, स्ट्रेट क्वेश्चन पूछता है और आपको आंसर आना चाहिए, करेक्ट है, करेक्ट है। Moving on, force on a charge R equal to M V by Q B वाला तरीका कि भैया एक चार्ज पार्टिकल को मैग्नेटिक फील्ड में छोड़ दिया गया है, ठीक है, अलग अलग मोमेंटम अलग अलग काइनेटिक एनर्जी दे दूं के, तो आप बताइए क्या होगा इन सबका रेशियो अलग अलग वेरिएबल्स का। ऑलराइट एवरीवन, तो ये चीज आप जरूर देखिए, एम्पियर्स लॉ। और अगर मैं बात करता हूं अर्थ एज अ मैग्नेटिज्म की, तो एंगल ऑफ डिप और एंगल ऑफ डिक्लिनेशन के फॉर्मूले बेस्ड जो सवाल होते हैं वो आपको आने चाहिए। Moving on to EMI and AC, again EMI के अंदर आप थियोरेटिकल प्रॉब्लम पे ज्यादा ध्यान दें, सही है कि नहीं? क्यों? क्योंकि भैया वो थियोरेटिकल प्रॉब्लम वहां से ज्यादा पूछ सकता है कि भाई करंट की दिशा कब होगी, ठीक है, जो कि पूरा का पूरा फैराडेज लॉ और लेंज लॉ से इंस्पायर्ड होगा। और क्योंकि इसके अंदर जो न्यूमेरिकल बनता है वो बहुत ही ईजी बनेगा यार छोटे, न्यूमेरिकल पार्ट इसका ईजी होता है, लेकिन जो थियोरेटिकल पार्ट होता है वो थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स हो सकता है, थोड़ा सा घुमावदार हो सकता है। तो एक बार आप जरूर दो चार अच्छे प्रॉब्लम इस पर देख के जाएं जो प्रीवियस ईयर में पूछ चुका है। You will never be feel backward, you will never feel backward. Okay, चलो आगे चलते हैं। एलआर सर्किट सेम वैसा ही है जैसा आरसी सर्किट था, and practice on Lenz law, ये वही वाली बात होगी, सवाल की बात कर रहा था मैं। मूविंग ऑन टू एसी वाला पार्ट, एसी वाले पार्ट में आप सीरीज एलसीआर कर लो सीधे, बाकी ये दोनों तो हो जाएगा। सिर्फ सीरीज एलसीआर आपको आता है तो आप इन दोनों को कर लोगे। बस एक जगह आपको अगर एलसी आरएल सर्किट बोल रहा है तो एक्सी की वैल्यू जीरो कर दो, आरसी सर्किट बोल रहा है तो एक्सएल हटा दो, तो पूरा का पूरा फॉर्मूला वही बन जाता है। लेकिन आप सीरीज एलसीआर जरूर कर लो specific topic, and quality factor का फॉर्मूला क्या होता है वो एक बार जरूर देख के चले जाना। Moving on to the optics, simple mirror और लेंस फॉर्मूला, सिर्फ और सिर्फ फॉर्मूला बेस्ड और उनका इंप्लीकेशन, दो चार सवाल, दैट्स इट, ज्यादा कुछ नहीं करना है, एकदम रखा हुआ है प्रॉब्लम, ठीक है। आगे चलते हैं, ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट अगेन फॉर्मूला, ठीक है, वाई डी एस ई थोड़ा सा कंसेप्चुअल है, इस चीज को आप देख लेना। पोलराइजेशन अगेन फॉर्मूला, इंटेंसिटी कैसे वेरी करती है। आगे चलते हैं मॉडर्न Physics के अंदर, ये दो टॉपिक भाई अच्छे से कर ले, ठीक है। इसके अंदर खास करके ग्राफ जरूर पढ़ना, किसके अंदर, फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट के अंदर। क्लियर हो गया क्या? क्लियर है sir. If I talk about semiconductor and POC, तो भाई ये वाले सेगमेंट से दो से तीन सवाल पूछ ही रहा है कंटिन्यूअस, तो it becomes very important and it is actually very easy when I talk about logic gate. तो सबसे आसान है भाई, है ना, इसका मैनिपुलेशन आपको बहुत अच्छे से आना चाहिए। Moving on to the diode, diode के बारे में आपको पता होना चाहिए कब वो फॉरवर्ड बायस जैसा काम करेगा, कब रिवर्स बायस जैसा काम करेगा, और जीनर डायोड कैसे वोल्टेज रेगुलेटर जैसा काम करता है। क्लियर हो गया क्या? जीनर डायोड कैसे वोल्टेज रेगुलेटर जैसा काम करता है, that you must know of. Transistor में आप DC plus smart AC analysis करते हैं तो ठीक है, नहीं करते हैं तो भी ठीक है। इसके अंदर आप जरूर एक इसकी सिग्नल एनालिसिस जरूर पढ़ लेना। कौन सी वाली सर? जो इनपुट कैरेक्टरिस्टिक और आउटपुट कैरेक्टरिस्टिक का ग्राफ होता है उसको एक बार देख लेना, और प्लस डीसी एनालिसिस जरूर पढ़ लेना भाई। इधर पहले बेस वाले सर्किट पे क्या लगाते हैं, केवीएल लगाते हैं, और बाद में कलेक्टर वाले सर्किट पे दो जगह केवीएल लगाते हैं, बस कोई भी सवाल आंसर आ जाता है। Make sure you just go through it. Now moving on to semiconductors, sorry moving on to principle of communication, antenna height का फॉर्मूला और एम्पलीट्यूड मॉड्यूलेशन का formula. So this is what we have to do. अच्छा, इनफैक्ट ये जो पूरी चीजें जो यहाँ पे लिखवाई गई हैं, ठीक है, उसको बहुत अच्छे से हमने अपने बैच जो है फाइनल स्टेप 2.0 उसके अंदर ही सब चीज कर रखा है। And moreover it is totally free of cost, चवन्नी भी नहीं है उसका price. All right everyone, free of cost है। You can actually enroll to F S twenty one. क्या कोड यूज कर सकते हो भैया आप? F S twenty one code use करके एनरोल करें और इन सब चीजों का मजा उठाएं, ठीक है। हमारे साथ पढ़ें, ATP STAR के साथ पढ़ें हम, क्योंकि उसी हिसाब से जिस हिसाब से टॉपिक्स लिखे गए हैं उसी हिसाब से चीजों का रिवीजन कराया गया है। So best of luck from ATP STAR team and this is you, ठीक है, मुस्कुराते हुए। ऑलराइट, तो मुस्कुराते रहिए हमेशा, मेहनत करिए और एग्जाम में फोड़ के आना है, ठीक है। जो भी आपने सपने देखे हैं वो जरूर सपने पूरे होंगे, ठीक है। So have a good faith on yourself first, okay, then think about others. Alright everyone, अपने आप पे एक अच्छा फेथ रखें, मेहनत करें एकदम बूम बूम तरीके से, और अपने कॉन्फिडेंस को जरा सा भी गिरने ना दो छोटे, है ना। तुमसे ऊपर कुछ नहीं है, भगवान ने तुम जैसा कोई दूसरा नहीं बनाया, ये बात आप ध्यान रख लेना, ठीक है। इत्मीनान से पढ़ो, बस पढ़ाई करो, टेंशन मत लो, टेंशन नहीं लेना, नंबर क्या, अरे फलाना ढिमकाना सब गया भाड़ में, ठीक है। जब लड़ने जाते हैं, जब लड़ने जाते हैं तो क्या क्या कर, लड़ने क्या किस उसके सोच से लड़ने लड़ने जाते हैं अपन लोग बॉर्डर पे, जो जवान सपने जाते हैं, इस सोच से थोड़ा ना स्ट्रैटेजी बना के जाते हैं, है ना। जीतेंगे हारेंगे that's a secondary scenario, लेकिन अपनी स्ट्रैटेजी शानदार होनी चाहिए। This is what you have to do right now. हारना जीतना लगा रहता है जिंदगी में, लेकिन आपकी स्ट्रैटेजी, आपकी प्लानिंग, आपकी मेहनत एकदम जोरदार होनी चाहिए बचे हुए दिनों के लिए। So you can actually join our final step batch and moreover best of luck from team ATP Star. That's it for today. Thank you for patient listening.